Hello everyone, welcome back to my channel. So episode 24 के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है चीसान लिंजी से मिलने आता है और उसे बोलता है कि लिंजी मुझे थोड़ी देर तुमसे कुछ बात करनी है, बट लिंजी उससे बात करने से मना कर देती है। तभी चीसान उसे बोलता है कि लिंजी एक मिनट बस मेरी बात सुन लो, मैं आज तुम्हें सब कुछ सच सच बताने वाला हूँ। तो लिंजी बोलती है बोलो क्या बोलना है तुम्हें। उसके बाद यहाँ पर चीसान उसे बोलता है मैंने जो कुछ भी तुम्हारे साथ किया मुझे उन सब चीज के लिए बहुत ज्यादा पछतावा हो रहा है। जैसे ही चीसान लिंजी के कमरे में आता है तो वो उसे हक करता है। तो लिंजी उसे बोलती है कि तुम ये क्या कर रहे हो। तो चीसान बोलता है कि मैं गलत था, आज मुझे अपनी गलती पर पछतावा हो रहा है और मुझे रियलाइज भी हो गया है कि मैंने जो कुछ भी तुम्हारे साथ किया मुझे वो नहीं करना चाहिए था, मुझे तुम्हें इस तरह से छोड़ना नहीं चाहिए था। ये सारी तो यूवे की गलती है, जो कुछ भी किया सब यूवे ने किया, मुझे स्टार्टिंग से ही यूवे की बात नहीं सुननी चाहिए थी। यहाँ पे चीसान अपना सारी गलती का इल्जाम यूवे पर लगा देता है। उसके बाद यहाँ पर चीसन बोलता है यूवे ने ही सारे प्लान्स बनाए थे, उसने तो तुम्हारे बारे में बहुत सारी बुरी बातें भी मुझसे की और तुम्हारे डैड के बारे में भी, और उसने मुझसे ये भी कहा कि तुम्हारे डैड और तुमने मिलकर के उसके फैमिली को बर्बाद किया, और उसने मुझे ये भी बोला कि अगर मैं तुमसे शादी कर लूँगा तो तुम्हारे डैड का सारा प्रॉपर्टी और पैसा मैं अपने नाम कर सकता हूँ। मैं थोड़ी देर के लिए उसके बातों में आ गया था, मैं भी कितना बेवकूफ़ हूँ और उसके सारी बातों पर मैंने विश्वास कर लिया। उसके बाद लिंजी यहाँ पर चीसन को बोलती है तुम ज्यादा इनोसेंट बनने की कोशिश मत करो मेरे सामने, तुमने ही मेरे डैड का मर्डर किया है, तो तुम अब यहाँ पर भोले बनने का नाटक मत करो और अपनी गलती कबूल कर लो। तो चीसान उसे बोलता है नहीं मैंने कुछ नहीं किया है, मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि तुम्हारे डैड का डेथ एक एक्सीडेंट था ना कि मर्डर। तो लिंजे से बोलती है अच्छा अगर तुमने मेरे डैड को नहीं मारा है तो तुम उस दिन मेरे कमरे में मेरे डैड का बाल चुराने के लिए क्यों आए थे? शायद तुम्हें अभी तक ये बात नहीं पता होगी, बट वो बाल जो थे वो मेरे डैड के नहीं थे, ये तो हमने जाल बिछाया था ये देखने के लिए कि क्या सच में तुम कातिल हो या नहीं। और तुम्हें ये भी पता नहीं होगा कि उस बाल में जो जहर लगे हुए थे वो बस 24 घंटा के लिए ही वैलिड थे। अब उस बाल में जो भी जहर है उससे तुम ये डिटेक्ट नहीं कर पाओगे कि वो कौन से जहर थे। तो यहाँ पर चीसन बोलता है अच्छा तुमने और क्विन ने मिल करके मेरे लिए जाल बिछाया। तो लिंजा उसे बोलती है कि अगर हम ऐसा नहीं करते तो हमें कैसे पता चलता कि तुम मर्डरर हो। तो चीसन गुस्सा हो जाता है और बोलता है तुम्हें क्या लगता है कि तुम ये सारी बातें बोल करके मुझे धमकी दे दोगी? तुम्हारे पास अभी भी कोई सॉलिड प्रूफ नहीं है कि मैंने तुम्हारे डैड को मारा है। तो लिंजी उसे बोलती है कि अभी हमारे पास प्रूफ नहीं है तो क्या हुआ, बहुत जल्द ही हमारे पास सॉलिड प्रूफ भी आ जाएगा। तो चीसान उसे बोलता है कि लिंजी मुझे तुम्हारे ऊपर दया आ रही है, वैसे तो आज मैं यहाँ पर तुम्हें मनाने के लिए आया था कि शायद तुम मुझे माफ कर दो, बट तुमने मुझे सच्चाई बताकर बहुत बड़ी गलती कर दी और असली चीसान कौन है अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ। तो यहाँ पर लिंजी बोलती है तो बोलो क्या करने वाले हो तुम, करो तुम्हें जो भी करना है, अगर तुम्हारे पास इतनी हिम्मत है तो मुझे मार कर दिखाओ। तो चीसान उसे बोलता है कि लिंजी मुझसे डरने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हें क्यों मारूंगा, मुझे तो अभी तक तुम्हारे डैड के शेयर भी नहीं मिले हैं, तो अभी तुम्हें मारना मेरे लिए फायदेमंद नहीं रहेगा। क्या तुम भूल गई, बहुत ही जल्द हम लोग दोनों की शादी होने वाली है। और फिर चीसान लिंजी के साथ बदतमीजी करने की कोशिश करता है। तभी वहाँ पर क्विन आता है और वो चीसान को मारता है और लिंजी को बचाता है। उसके बाद क्विन बोलता है चीसान को कि अभी के अभी इस रूम से निकल जाओ। उसके बाद यहाँ पर चीसान बोलता है क्विन को, गेम तो बस अभी स्टार्ट ही हुआ है, अभी आगे आगे देखो क्या होता है और मैं इस गेम को तुम्हारे साथ एंजॉय करूंगा। और ये बोलकर चीसान वहां से चला जाता है। उसके बाद यहाँ पर लिंजी पूछती है क्विन से कि तुम यहाँ पर क्या करने के लिए आए थे। उसके बाद क्विन लिंजी के रूम पर जो कैमरा लगा रहता है उसे निकालता है और लिंजी को दिखाता है और बोलता है कि ये सब तुम क्या कर रही थी, वो तुम्हें अभी मारने जा रहा था, तुम इतनी मूर्ख कैसे हो सकती हो। तो लिंजी उसे बोलती है तुम्हें उससे क्या मतलब। क्विन बोलता है कि मुझे इन सब से मतलब है। उसके बाद लिंजी क्विन को पीछे की ओर ढकेलती है और बोलती है तुम मेरे साथ अच्छे से बिहेव मत करो और ना ही मेरी इतनी केयर करो, मैं तुम्हारे दुश्मन की बेटी हूँ, मेरे डैड ने तुम्हारे डैड को मारा है, इसलिए तुम प्लीज मुझसे दूर रहो। उसके बाद लिंजी ये बोल के वहां से चली जाती है। तो क्विन भी उसके पीछे जाता है और वो उसे हक करता है और बोलता है अच्छा तो तुम्हें अब सारी सच्चाई पता चल गई है। तो लिंजी बोलती है कि हाँ मुझे सब पता चल गया है, तुम्हारे फैमिली का मेरे फैमिली के ऊपर एक एहसान है और मेरे डैड ने तुम्हारे डैड के साथ जो किया वो बहुत गलत था, मैं तो अब तुम्हें मुंह भी दिखाने लायक नहीं रही। तो यहाँ पर क्विन उसे बोलता है कि लिंजी ये सब इम्पोर्टेंट नहीं है, जो कुछ भी हमारे पास्ट में हुआ उसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है, मुझे बस तुम्हारी परवाह है, भले ही तुम मेरे दुश्मन की बेटी हो, मुझे उन सबसे कोई मतलब नहीं, मुझे बस तुम चाहिए। तो लिंजी उसे बोलती है कि हमारा पास्ट कैसे इम्पोर्टेंट नहीं है, ये इम्पोर्टेंट है। अब मुझे समझ में आया कि तुम मेरे घर बॉडीगार्ड बनकर क्यों आए और तुमने ये सारी चीजें क्यों की। मेरे डैड की वजह से तुम्हें बहुत ज्यादा सफर करना पड़ा है, फिर भी तुम बार-बार मुझे प्रोटेक्ट करने में लगे रहते हो और हमेशा जब भी मैं मुसीबत में होती हूँ तो मुझे बचाने चले आते हो। पर क्विन उसे बोलता है क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, जब से मुझे तुमसे प्यार हुआ है तब से मुझे तुम्हें प्रोटेक्ट करने के अलावा और कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। तो लिंजी उसे बोलती है कि बट मैं ये नहीं भूल सकती कि तुम्हारे फैमिली में जितनी भी प्रॉब्लम्स आई है, तुम्हारे डैड भी चले गए, वो सारा कुछ हमारी फैमिली की वजह से ही हुआ है, मैं ये चीज़ कैसे भूल जाऊं। मैं जब भी तुम्हारा चेहरा देखती हूँ मुझे बार बार यही याद आता है कि मेरे डैड की वजह से तुम्हारे डैड चले गए और फिर भी तुम हमेशा से मेरे साथ अच्छे से बिहेव किए हो, इसलिए आज के बाद तुम मुझसे मिलने मत आना। तो क्विन रोने लगता है और फिर वो उसे हग करता है और बोलता है प्लीज ऐसी बातें मत करो, जब लास्ट टाइम तुम मुझे छोड़कर चली गई थी तो मुझे ऐसा फील हो रहा था जैसे मेरे शरीर से जान ही निकल गई हो, क्यों ना हम अपने सारे पास्ट को भूल जाए और एक नई शुरुआत करे। तो लिंजी बोलती है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती, मुझसे ये नहीं हो पाएगा। जब भी मैं तुम्हें देखती हूँ मुझे हमेशा ये याद आता है कि तुमने अपने फैमिली को लेकर कितना सहा होगा, तुम्हारे डैड के डेथ पर तुम्हें कितना बुरा लगा होगा, तुमने तो अपना सब कुछ खो दिया, तुम्हारी कंपनी भी बर्बाद हो गई, इसलिए क्विन प्लीज मुझे जाने दो। तो क्विन उसे बोलता है कि ठीक है, अगर तुम्हें मेरा दूर जाना ही अच्छा लग रहा है तो ठीक है, मैं तुमसे दूर रहूंगा, बट मैं तुम्हें छोड़ नहीं सकता, मैं हमेशा तुम्हारे साइड ही रहूंगा, जब भी तुम मुसीबत में हो मैं तुम्हें बचाने आऊंगा, भले इसके लिए तुम्हारी सहमति हो या ना हो। और फिर क्विन रोने लगता है और वो वहां से फिर चला जाता है और फिर सीन यहाँ पर खत्म हो जाता है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं जल्द इसका न्यू एपिसोड लेकर के आऊंगी, तो उसके लिए वेट करिएगा। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो के साथ।